इंग्लैंड वर्सेस साथ अफरीका का मैच कुछ वैसा ही था जैसा इंडिया वर्सेस अस्ट्रेलिया मैच शायद लोग उम्मीद कर रहे होगे यह देखने की कि सेमिफाइनल में जाने से पहले कौन किस पर कितना भारी होता है और कौन कितने पानी में लेकिन साथ अफरीका ने यह मैच जीत लिया इंग्लैंड यह मैच हार गई साथ रनों से उसकी हार हुई और अफरीका ने अपनी जीत का सिलसला जो है वो बरकरार रखा छे मैचस में लगातार साथ अफरीका जीत चुकी ट्विंटी वर्ड कप में और यह उनके लिए एक बड़ा मुमेंट था त्यूंकि साथ अफरीका जिससे अक्सर लोग चोकर कहते थे इस वर्ड कप में एक बहतर टीम नज़रा आ रही एक टीम जो टीम की तरह खेल रही है और उसने बड़ी बड़ी टीमों को हराया शिलंका को 6 विकेट से रहाया नीदर्लैंड को 4 विकेट से रहाया बंगलादेश को 4 रनों से रहाया नेपाल वाले मैशियों फसे थे जहाँ पर एक रन से उनकी जीत हुई थी लेकिन फिर USA को अठार रनों से और अप इंग्लैंड को साथ रनों जहरा कर अपनी जीत के सिलसिले को बरतरार रखा माकरम की टीम ने जलवा जलाल रखा इस माच में साथ अफरीका और इंग्लैंड में जो डिफरेंस था वो था कुइंटन डिकॉक का दरसल बाद में बटलर ने भी का कियार कुईंटन डिकॉक जो है वो अलग माइंडसेट से आये थे और उस माइंडसेट को क्योंकि इंग्लैंड मैच नहीं कर पाया लहाजा वो दूर हो गये कुईंटन डिकॉक ने एक तगड़ी पारी खेली शुरुवाती मैचस में वो स्ट्रगल कर रहे थे लेकिन ऐसा लगा कि अपना बेस जो है वो बचा कर रखा था मोईन अली स्लो थे तो उपर के चार ने रन नहीं बनाए नीचे हारी ब्रूक ने कोशिश की अच्छा करने की लियाम लिविंसन ने कोशिश की अच्छा करने की लेकिन जब तक कोशिशें मुकमल होती तब तक चीज़ें बदल गई थी और इसी वज़ा से कहानी जो है वो और एंड में अच्छी गिनबाजी भी की अठार वेवर में चार रन उनीस वेवर में साथ रन बीस वेवर में छे रन और उनकी गिनबाजी का असर था कि साथ अफरीका ने इस मैश को जीता मतलब बढ़िया मैश था है उससे पहले रन पिट रहे थे 16 वेवर में 13 रन 15 लियाम लिविंस्टन को रबाडा ने आउट किया और यही दोनों प्लेयर थे जो इंग्लैंड की जीत के उमीद थे तो कि उपर के चार तो फ्लॉप हो गए थे 37 पे 33 रन लियाम लिविंस्टन ने थे इस मैश में सारी कहानी बल्टी लियाम लिविंस्टन का जो लेकर विक रबाडा ने 36 गेंदे फेकी हैं डेथ हूवर्स में जिसमें 20 बॉल जो है वो डॉट बॉल गई है चार विकेट निकाले एकॉनमी जो है वो पांच की है और यह बताती है कि रबाडा एक बड़े गेंदबाज है और अगर यही फॉर्म वो कॉंटिन्यू रखते हैं तो फि पॉट अफरीका की टीम जो है वो बहतर होती जा रही है और मोस कोंस्क्रेटिव विन अगर आप बात करेंगे एकलीस वन विकेटी 20 में तो फिलाल वहां पर भी इनकी टीम का नाम है बढ़ियां चल रहा है मामला 16 मैश में लगाता है नौके ने कम से कम एक विकेट निकाले पंदरा विकेट का है इस तोडी का नाम है लेकिन इन सब से आगे नौके निकल गया है नौके ने ऐसा लगता है कि डेली स्टेन वाली जो कोशिश थी उससे करना शुरू कर दिया है और डेली स्टेन की जगा पर भरपाई कर दिया नौके ने 16 मैश में 30 विकेट निकाले है इससे पहले डेलिस्टियन के नामी रिकॉर्ड था, 23 मैचेस में 30 विकेट का, उनी का रिकॉर्ड नौके ने तोड़ा है और ये बढ़िया उनकी कहानी रही हला कि ये मैच अगर साथ अफरीका जीती है तो इसमें केश्यो माहराश की भूमिका भी है चार ओवर में 25 विकेट उन्हों निकाले और ये मैच बताया कि स्पिनर्स के हाथ काफी कुछ है इस मैच में जोफरा अर्चर ही काफी पिटाई हुई तीन विकेट हरा कि निकाले उन्होंने लेकिन उनकी पिटाई हुई जो एक बड़ी हाइलाइट थी कुछिंटन डिकॉक ने फैटा लगाया लेकिन ये मैच अभी भी इंग्लैंड की कहानी को खतम नहीं कर रहा है इंग्लैंड की कहानी अभी बाकी है साथ अफरीका ने इसमें दो मैच खेले हैं, दो जीते हैं, चार पॉइंट हैं इंग्लैंड ने दो खेला है, एक जीता है, दो पॉइंट है USA और West Indies के भी एक-एक मैच में लॉस है अब अगर West Indies और USA यहां से मैच जीतती है, तो कहानी पलट सकती है अगर इंग्लैंड अपना ने दो मिंटेन करती है और आगे एक और मैच जी जाती है तो उसके चांसे फिर भी रहेंगे क्वालिफाई करने को लेकर लेकिन फिलाल कहानी यह है कि South Africa सेमिफाईल के लिए क्वालिफाई कर गई है और South Africa अब यहां से आसानी से सेमिफाईल में जा रहें South Africa का एक मैच बाकी है West Indies के साथ इंग्लैंड का एक मैच बाकी USA के साथ अगर कोई बड़ा उलट फिर नहीं हुआ तो most probably qualified जो है वो इंग्लैंड कर जाएगी most probably ऐसा हो सकता है इसमें कहानी और हो सकती कि West Indies South Africa को हरा दे फिर West Indies USA को हरा दे और फिर नेट इनेट कहसाब के ताब हो बट इस गाना बी इंट्रेस्टिंग South Africa almost confirm होकर confirm नहीं है अब West Indies अगर USA कोहरा आती तो फिर इस group में climax मज़ा होगा लेकिन फिलाल नजर जो लोगों की है वो इस match के बाद India versus Australia India versus Bangladesh की है I hope कि उतना entertaining हो इस बार सारी team में बराबर लगने है कोई भी team किसी को ब्यारा सकती है Let's you see अपने दिन कौन किस पर कितना भारी पढ़ता है